जैसे आप देख सकते हो ये जो लेआउट में ये मेरे को राउंड बनाना है रेलिंग को, मगर मेरे पर रेलिंग का जो मॉडल है वो सीधा सीधा है, इसको मैं राउंड शेप में कैसे लूँगा, चलो देखते हैं। राउंड शेप में लेने के लिए सबसे पहले तो आपके जो जितने भी रेलिंग के अंदर सेगमेंट्स है उसके अंदर सेगमेंट प्रॉपर होने चाहिए। जैसे ये बाकी तो जगह पे सेगमेंट्स तो प्रॉपर है, बाकी इस जगह पे ये देख सकते हो इसके बीच में सेगमेंट्स नहीं है। पहले उसके अंदर मैं सेगमेंट ऐड कर लेता हूँ। पहले मैं इसको अनग्रुप कर लेता हूँ, जितने भी रेलिंग के मॉडल में जो ये सब सारी चीज़ें हैं जिसके अंदर मेरे को सेगमेंट्स और भी ज़्यादा एक्स्ट्रा ऐड करने हैं उसके अंदर सेगमेंट मैं ऐड कर लूँगा एडिट पॉली के ज़रिए। एडिट पॉली मैं ऐड कर लेता हूँ और यहाँ पर से मैंने इसके अंदर सभी के अंदर कनेक्ट कर लेता हूँ जितने मेरे को सेगमेंट चाहिए बीच में स्मूथनेस के लिए, क्योंकि मेरे को इसको करना है राउंड, राइट। तो राउंड करने के लिए मेरे को स्मूथनेस चाहिए। इस तरह से मैंने इसको थोड़ा सेगमेंट ऐड कर दिया जितना मेरे को चाहिए। थोड़ा और भी ज़्यादा चाहिए तो और भी ज़्यादा मैं इसके अंदर इंक्रीज़ कर सकता हूँ। तो जितना मुझे चाहिए मैं यहाँ पर से और भी ज़्यादा इंक्रीज़ कर लूँगा। मैं इसके अंदर ज़्यादा रखता हूँ, यानी थर्टी टू या फिर सिक्सटी तक रख दीजिए ताकि स्मूथनेस काफ़ी परफेक्ट मिले हमें। तो सिक्सटी तक रख लेता हूँ काफ़ी, तो यस कर लिया। तो ओके, तो फिर इसको फिर से मैं ग्रुप मोड में लेके जाता हूँ, जैसा मेरा ग्रुप में था इसको फिर से ग्रुप में लॉक कर दिया, राइट। तो ये मेरा ग्रुप में आ गया वापस से। अभी इसको ऐसे राउंड में मेरे को लेके जाना है, तो राउंड कैसे कर सकते हो आप? तो राउंड करने के लिए हम लोग को क्या करना होगा, तो सीधा मैं चलता हूँ इधर पे करता हूँ बैंड, बैंड पे आ गया। फिर इधर पे हम लोग को एंगल्स मिलते हैं। एंगल में देखो हम लोग लेफ्ट एंड राइट ऊपर नीचे हो रहा है, राइट, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब देखो एक चीज़ है, थोड़ा सा इधर पे मेरे को लग रहा है कि इधर पे ये दिक्कत क्रिएट कर सकता है, देखते हैं कि दिक्कत क्रिएट हो तो उसके अंदर सेगमेंट ऐड करना पड़ेगा। डायरेक्शन को हम लोग चेंज कर सकते हैं यहाँ से चाहे तो, एक बार हम लोग देखते हैं थोड़ा बैंड करके। ओके, देख सकते हैं डायरेक्शन तो चेंज हुई है, ऐसे ऐसे, ओके राइट। तो नहीं, हमें ये, ये डायरेक्शन नहीं चाहिए, ये भी नहीं चाहिए, ये चाहिए थी, देख सकते हो। ओके, नाइन्टी डिग्री किया तो देख सकते हो ऐसा बैंड हो रहा है अभी, राइट। बैंड होने में कोई दिक्कत नहीं आ रही है, बैंड प्रॉपरली हो रहा है। अभी मेरे को इसको जहाँ पर मेरे को फिक्स करना है वहाँ पर मैं इसको फिक्स कर लूँगा जैसा मुझे फिक्स करना है। तो मैं इसको इधर पहले अच्छे से परफेक्टली अपने शेप के ऊपर लगा देता हूँ टॉप से थोड़ा सा, और मुझे लाइक this कर लेना है। ओके, अब इसके आगे भी हम लोग को कंटिन्यू करना है तो वो भी हम लोग कर सकते हैं, यानी कंटिन्यू कैसे कर सकते हो, इसको हम लोग कॉपी कर लिए, फिर इसी कॉपी को मैं कर लेता हूँ इधर पे ऐसे परफेक्टली सेटअप कर लेंगे। अब बोलोगे ये सब तो ठीक है, मगर इधर पे आपका डबल हो रहा है, डबल पोल बन रहा है, डबल पोल नहीं चाहिए, सिंगल पोल चाहिए। कोई भी एक पोल को हम लोग डिसाइड कर लें, जैसे कि ये हमें सेंटर वाला पोल ये काफ़ी ठीक लग रहा है, इस पोल को मैं डिलीट करूँगा, इसमें से इस पोल के हाफ को मैं रिमूव करूँगा। वो कैसे कर सकते हो, उसके लिए आप एक चीज़ कर सकते हो, या फिर आप यूज़ कर सकते हो स्लाइस।
ऐड करता हूँ। स्लाइस ऐड करने से पहले आपको जो भी यूज़ कर रहे हो इसको मैं इंस्टेंस लिया तो कॉपी, कॉपी है ये, राइट। तो कॉपी है तो कोई दिक्कत नहीं, मैं इसको, क्योंकि आप जो भी कॉपी कर रहे हो यहाँ पर कॉपी होना चाहिए, इंस्टेंस हुआ तो फिर हम लोग को दिक्कत हो सकती है, दोनों जगह स्लाइस अप्लाई हो जाएगी गलती से। तो मैं एक ही जगह पे स्लाइस अप्लाई होनी चाहिए। तो स्लाइस को लिया मैंने और इसको कर देता हूँ 90 degree, rotate 90 and rotate like this. फिर मैं जहाँ से मुझे काटना है अपने शेप्स को वहाँ से मैं उसको काट लूँगा। इसके बाद से ये कट जाना चाहिए, इसके बाद से नहीं रहना चाहिए। रिमूव टॉप पे क्लिक करूँगा तो देखो उस साइड का क्लिक निकल गया, ठीक है। तो इस तरीके से आप मॉडिफाई कर सकते हो। देखो पूरा एक राउंड शेप में हमको रेलिंग्स मिल गई है, कंप्लीट रेलिंग रेडी हो गई है। इस तरीके से आप अपनी राउंड शेप में कोई भी आपका सीधा सीधा अगर शेप में है रेलिंग्स का मॉडल तो आप इसे राउंड शेप में ले सकते हो। इसी तरह के वीडियो के लिए इस वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।
pixelnil.com यहाँ मिलते हैं आपको three D model, scene file, texture और tutorials. और भी यहाँ जानने के लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया हुआ है, आप वहाँ पर जाके आप विजिट कर सकते हो।